चलो, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Galaxy Teacher's Classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जहां हम सभी टीचिंग से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज हैं उनकी तैयारी करते हैं। अभी फ़िलहाल हम लोग अगस्त में होने वाले CTET की तैयारी कर रहे हैं, जो ऑफलाइन मोड में आपका होने वाला है। इससे पहले सीबीटी बेस्ड होता था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता था। अब ओएमआर बेस्ड फिर से पुराने तरीके से कराया जाएगा। आज की CDP की इस क्लास में हम आपसे शैक्षिक मापन और मूल्यांकन पर चर्चा करेंगे। मापन और मूल्यांकन का मतलब क्या होता है, क्या-क्या बातें उसमें ज़रूरी होती हैं, इन सभी पक्षों पर विशेष रूप से जो मापन के प्रकार हैं उस पर हम आज आपसे चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि शिक्षा में मापन का क्या अर्थ है, शिक्षा में मापन का क्या महत्व है, क्यों मापन और मूल्यांकन शब्द का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो मापन का मतलब होता है कि किसी के मात्रा को या किसी के गुणों को अंकों में प्रदर्शित करना। शिक्षा में जैसे आपको अपना रिजल्ट मिलता होगा, मार्कशीट मिलती होगी, तो वो एक मापन का तरीका होता है। मापन के तरीके का कहने का मतलब कि आपके अंदर कितने गुण हैं और आप किस मात्रा तक सीखे हो, उसको हम अंकों में प्रदर्शित कर रहे हैं। इसी चीज को साधारण शब्दों में हम मापन कह सकते हैं। ठीक है, मापन दो चीजों का किया जाता है। मापन या तो मात्रा का किया जाएगा, जैसे अगर आप कहते हो कि दो किलो चावल, दो किलो गेहूं, तीन किलो चना, तो अब आप ये जो गेहूं चावल चना कह रहे हो, इसका मतलब ये क्या है, मात्रा का मापन है। जब हम कह रहे हैं तीन किताबें, चार किताबें, पांच कॉपियां, तो ये क्या है, मात्रा का मापन है। तो मात्रात्मक मापन एक होता है और एक होता है गुणात्मक मापन, जिसमें हम गुणात्मक मापन में हम गुणों किया गुणों का मापन करते हैं। गुणों का मापन कहने का मतलब जैसे इमली खट्टी है, लेकिन देखो इसका करेक्ट मापन अंकों में नहीं किया जा सकता। गुणात्मक मापन को हम आ, किसी विशेष अंक में प्रदर्शित नहीं कर सकते हैं। अब अच्छा आप खुद बताओ, अगर कोई व्यक्ति बेईमान है तो क्या हम उसे अंकों में बता सकते हैं कि कितना बेईमान है वो? अगर मैं कहूं कि सौ में पचासी परसेंट बेईमान है तो ये गलत होगा। ये अनुमान तो लगाया जा सकता है, लेकिन ये करेक्ट नहीं कहा जा सकता कि आप कितने परसेंट बेईमान हैं और कितने परसेंट ईमानदार हैं। तो जो करेक्ट अंकों में मापन किया जाता है वो मात्रा का किया जाता है, लेकिन मापन होता कितने प्रकार का है, दो प्रकार का, मात्रात्मक मापन और कैसा, गुणात्मक मापन। ठीक है, अब थोड़ा सा परिचय मैं आपको मूल्यांकन को देना चाहता हूं। मूल्यांकन का मतलब होता है, मूल्य का मतलब होता है अच्छी बातें, अच्छी आदतें, आदर्श या आचरण, व्यवहार, जो भी आप कह लें, उसका आकलन करना। क्लास में आने के बाद बच्चा किस स्तर तक आपकी अच्छी बातों को, आदर्शों को, व्यवहार को, विचारों को सीखा है, उसका जब हम आकलन करते हैं, उसी का अनुमान लगाते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, मूल्यांकन कहते हैं। मूल्यांकन का जो मुख्य प्रकार है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है सतत मूल्यांकन और एक होता है व्यापक मूल्यांकन। देखिए, सतत और व्यापक में अब मुझे फंसना नहीं है, क्योंकि इसको समझने के लिए फिर हम व्यवहार की तरफ जाएंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि वाटसन जो व्यवहारवाद का जनक है, उसने बताया कि व्यवहार के तीन पक्ष होते हैं। एक जो सबसे पहला होता है वो होता है संज्ञानात्मक, दूसरा होता है भावात्मक और तीसरा होता है क्रियात्मक। तो व्यवहार के जिस पक्ष का, मतलब संज्ञानात्मक पक्ष का जिस मूल्यांकन में अध्ययन किया जाता है उसे हम सतत मूल्यांकन कहते हैं। संज्ञानात्मक पक्ष का मतलब जब हम बच्चे के ज्ञान, बच्चे की समझ और बच्चे की जानकारी का आकलन करते हैं तो उसे हम संज्ञानात्मक पक्ष कहते हैं। जीन पियाजे ने संज्ञान शब्द का प्रयोग किया, कॉग्निटिव शब्द का प्रयोग किया। कॉग्निटिव करने का मतलब, संज्ञानात्मक कहने का मतलब बच्चे के अंदर ज्ञान, समझ और जानकारी कितना बढ़ी, उस बात का पता लगाना। तो अगर हम व्यवहार के केवल एक पक्ष, संज्ञानात्मक पक्ष का अध्ययन कर रहे हैं तो इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, सतत मूल्यांकन। सतत मूल्यांकन का मतलब हम क्लास में ये देखें कि बच्चे ने किस स्तर तक ज्ञान प्राप्त किया, किस स्तर तक उसके अंदर समझ विकसित हुई और किस लेवल तक उसने जानकारी प्राप्त की। It means जितना हमने सिखाया क्या वो बच्चा ग्रहण कर पाया कि नहीं, क्या पूरा ग्रहण कर लिया, क्या 70% ग्रहण किया, क्या 50% ग्रहण किया, मतलब किस लेवल तक वो एक्सेप्ट कर पाया है हमारी बातों को, इसी का पता लगाना सतत मूल्यांकन कहलाता है। लेकिन व्यापक मूल्यांकन क्या है सर? व्यापक मूल्यांकन तो बिल्कुल अलग है। ये व्यवहार के तीनों पक्षों का अध्ययन करता है। क्या मतलब है व्यवहार के तीनों पक्षों का? अब आपको व्यवहार के तीन पक्ष भी आने चाहिए। तो मैंने अभी आपको बताया, फिर से बता रहा हूं कि व्यवहार के तीन पक्ष होते हैं, संज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक। जब हम बच्चे के व्यवहार के तीनों पक्षों का अध्ययन करते हैं, संज्ञानात्मक पक्ष का भी, भावात्मक पक्ष का भी और क्रियात्मक पक्ष का भी। क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, शारीरिक क्रियाएं और मानसिक क्रियाएं। सबसे पहले मानसिक क्रिया होती है, फिर उसके बाद क्या होती है, शारीरिक क्रिया। पहले हम किसी चीज को सोचते हैं, उसके बाद उसे करते हैं, ठीक है। तो व्यापक मूल्यांकन में व्यवहार के तीनों पक्षों का अध्ययन किया जाता है, संज्ञानात्मक का भी, भावात्मक का भी और क्रियात्मक का भी। तो ये एक छोटा सा परिचय मैंने आपको बताया कि मापन का मतलब क्या होता है और मूल्यांकन का मतलब क्या होता है। आइए बाय this PPT, ठीक है, इस पीपीटी के द्वारा थोड़ा सा गला खराब चल रहा है इस समय, ठीक है। तो इस पीपीटी के द्वारा हम देखते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ा सकते हैं, क्या-क्या समझा सकते हैं, ठीक। चलिए अब हम देखते हैं कि कंटेंट में आज हम आपको क्या-क्या देने वाले हैं इस क्लास में। तो सबसे पहली बात तो शैक्षिक मापन का अर्थ क्या है वो हम आपको बताएंगे। शैक्षिक मापन के प्रकार कितने हैं वो हम आपको बताएंगे। मापन के स्तर कितने हैं वो हम आपसे चर्चा करेंगे। मापन के चर कितने होते हैं वो बात करेंगे। मापन के तत्व कितने होते हैं उसकी बात करेंगे। मापन में त्रुटियां कितनी हैं, कितने प्रकार की होती हैं उसकी बात करेंगे। और मापन की, मापन मतलब शैक्षिक मापन, व्यवहारिक मापन नहीं जो हम दैनिक जीवन में अपना दुकानदारों के साथ प्रयोग करते हैं, शैक्षिक मापन में जहां कोई तराजू और बटखरे का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। शैक्षिक मापन की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं उसकी चर्चा हम आपसे करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने मूल्यांकन को इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि पहले मापन को समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम किसकी चर्चा करेंगे, मूल्यांकन की करेंगे। आइए जल्दी से आगे बढ़ते हैं, बहुत समय भी आपका नहीं लेना है क्योंकि हमने आपसे पहले भी कहा था कि छोटी-छोटी क्लासेस में आपको सारी चीजें हमको देनी है, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की हो, Hindi, English, Sanskrit, psychology, maths, है ना, ईवीएस, जो भी क्लासेस आपको मिलेंगी वो छोटी-छोटी क्लासेस ही होंगी जिससे आपके एक या दो नंबर रोज क्लियर होंगे प्रत्येक क्लास से, ठीक। तो शैक्षिक मापन का अर्थ हमने आपको बता दिया है, इसको दोबारा बताने की आवश्यकता नहीं है। अब हम आपसे बात करते हैं शैक्षिक मापन के प्रकार की। तो शैक्षिक मापन दो प्रकार का होता है, एक होता है क्वालिटेटिव और एक होता है क्वांटिटेटिव। जो सबसे पहला है उसे हम गुणात्मक कहते हैं। जब किसी के गुणों का मापन करते हैं हम तो उसे हम गुणात्मक कहते हैं। कितने अच्छे हो, मिठाई कितनी मीठी है, इमली कितनी खट्टी है, ये सारी चीजें गुणात्मक मापन में आती हैं। फिर जब मात्रात्मक मापन कहते हैं तो कितने बच्चे आए हैं, कितने परसेंट तुम्हारा रिजल्ट आया है, ये मैं मात्रा, मात्राओं का प्रयोग कर रहा हूं। It means ये मात्रात्मक मापन होता है। दो प्रकार का होता है, मात्रात्मक और गुणात्मक, ये बात आपको सीखनी है। मापन के जो स्तर हैं वो चार होते हैं। ये एग्जाम की पॉइंट से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आज की क्लास की, इस पीपीटी की सबसे बेहतरीन जो स्लाइड है वो यही है कि मापन के स्तर कितने होते हैं और एग्जाम में पूछा भी गया है। तो मापन के चार स्तर होते हैं। जो सबसे पहला है वो है नॉमिनल, जो दूसरा है उसे हम ऑर्डिनल बोलते हैं। सबसे पहला जो होता है वो होता है नामित मापन। जब हम किसी के नाम के आधार पर किसी का मापन करते हैं, विषयों के आधार पर वर्गीकरण करते हैं कि हिस्ट्री के इतने बच्चे हो गए, साइकोलॉजी के इतने बच्चे हो गए, हिंदी के इतने बच्चे हो गए, मतलब जो हम मापन कर रहे हैं, बच्चों को अलग-अलग कर रहे हैं, वो किसी नाम के आधार पर कर रहे हैं, that is called nominal scale या नामित मापन कहते हैं। स्तर की एक विशेषता मैं आपको बता दूं, शायद ही कोई आपको बताया होगा जो चार स्तर हम आपसे बता रहे हैं, ये पहला स्तर, फिर दूसरा, फिर तीसरा और फिर चौथा। स्तर की विशेषता ये होती है कि दूसरे स्तर में पहला वाला इंक्लूड होगा, तीसरे वाले में पहला और दूसरा इंक्लूड होगा, और चौथे वाले स्तर में जो पहला है, दूसरा है, तीसरा है, इन तीनों के गुण चौथे वाले में होंगे। मतलब नीचे वाले स्तर में ऊपर वाले स्तर का गुण पहले से ही इंक्लूड होगा। ये बात आपको समझ में आ रही है? तो आइए आगे बढ़ते हैं। नॉमिनल स्केल, नामित मापन क्या है? जब हम विषयों के आधार पर बच्चों का वर्गीकरण करते हैं, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं? नामित मापन, नाम के आधार पर। क्रमिक मापन क्या है? जब हम उसी में क्रम कर दें, जैसे हिस्ट्री के 10 बच्चे हैं और उन्हीं 10 बच्चों को हम रोल नंबर दे दें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरीके से 10 तक रोल नंबर अगर हम दे देते हैं तो हमने ये क्या कर दिया? क्रमित मापन कर दिया। क्रमित मापन नॉमिनल तो है ही, नॉमिनल में हमने क्रमित, हिस्ट्री के बच्चे थे लेकिन हिस्ट्री के बच्चों को हमने एक क्रम में लगा दिया, इसे हम क्या कहते हैं? ऑर्डिनल स्केल कहते हैं, क्रमित मापन कहते हैं। योग्यता के आधार पर, रैंक के आधार पर, रैंक जैसे आती है ना, first rank, second rank, third rank, तो उनके नाम भी तो होते हैं। अब नाम है तो वो नामित मापन होगा। नामित मापन में ही हमने क्या कर दिया, एक, दो, तीन, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये दे दिया, तो ये क्रमित मापन भी हो जाता है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि क्या क्रमित मापन में नामित मापन छिपा होता है कि नहीं, तो बिल्कुल हाँ, क्रमिक स्तर में नामित स्तर छिपा होता है या उसमें इंक्लूड होता है, ऐसा आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, दो प्रकार हमने आपको बता दिए। तीसरा क्या है? अंतरित मापन, अंतराल मापन भी इसे कहते हैं, अंतराल स्तर भी कहते हैं, ठीक है, अंतरित या इसे हम क्या कहते हैं? अंतराल मापन। ये तीसरा स्तर है जिसमें ऊपर के तीनों होंगे। इसमें ग्रेड दिया जाता है, A grade, B grade, C grade. अच्छा, आपने ये भी देखा होगा कि जो हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होता है वो प्रत्येक दो साल में, जो वर्ल्ड कप होता है वो चार साल या पांच साल में, जनगणना दस साल में, प्रधानमंत्री का चुनाव प्रत्येक पांच वर्ष में। तो कहने का मतलब जब एक विशेष अंतराल के बाद किसी चीज का मापन किया जाता है तो उसे हम अंतराल मापन कहते हैं। जनगणना ही देख लीजिए, जनगणना अगर प्रत्येक दस साल में ग्यारहवें वर्ष की जाती है तो ये अंतराल मापन है या अंतरित मापन है। इसमें अब नाम भी होगा, इसमें क्रम भी होगा और अंतराल तो इसमें है ही। लेकिन जो सबसे बेहतरीन और जो सबसे उच्च क्वालिटी का मापन है, देखिए मैं आपको पहले भी बता रहा हूं कि आपको थोड़ा सा परीक्षा के समय में स्वार्थी होना पड़ेगा। स्वार्थी इट मीन्स क्या है, स्वार्थी कहने का मतलब क्या है? आपको कुछ बातें समझनी होंगी जो परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी हैं और हूबहू उसे एक्सेप्ट कर लेना होगा। एग्जाम में वैसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे साफ-साफ और आप उसमें गोला करेंगे, ए बी सी डी में आप उसको टिक लगाएंगे और आपको नंबर प्राप्त हो जाएगा। अब जैसे आपसे ही प्रश्न पूछे कि नामित स्तर, क्रमित स्तर, अंतराल स्तर और अनुपातिक स्तर में सबसे उच्च स्तर का मापन कौन सा होता है, तो आपको टिक क्या लगाना है, अनुपातिक, अनुपातिक स्तर जो होता है वो सबसे उच्च लेवल का माना जाता है और सबसे निम्न लेवल का कौन सा, नाम के आधार पर जो मापन हम करते हैं पहला वाला, ठीक है। तो <clears throat> जो अनुपातिक स्तर है इसमें परम शून्य की संभावना होती है। देखो ऊपर तीनों में कहीं भी शून्य नहीं पाया जा सकता, लेकिन जो रेशियो स्केल होती है इसमें परम शून्य की संभावना होती है, मतलब निश्चित रूप से परम शून्य भी पाया जा सकता है। सपोज दैट कि ऑस्ट्रेलिया और भारत का मैच होता है, ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच जो पांच मैच होने थे, जो पांच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मैच होने थे, पांच मैच, उसमें से पांच के पांचों किसने जीत लिया, भारत ने, और ऑस्ट्रेलिया ने एक भी नहीं जीता। तो कैसे लिखोगे, फाइव रेशियो जीरो। जो जीरो है यहां जरा भी संभावना नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया ने थोड़ा सा भी मैच जीता होगा, ठीक है, बिल्कुल हार गई है। तो इसे हम कहते हैं परम शून्य, इसे हम एब्सोल्यूट जीरो कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में इसे हम परम शून्य कहते हैं। तो अगर आपसे कभी भी प्रश्न पूछा जाए कि मापन के स्तर में सबसे उच्च स्तर कौन सा है, तो आप अनुपातिक स्तर का नाम लेंगे, रेशियो स्केल का नाम लेने वाले हैं, तो ही आपका प्रश्न सही होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। स्तर की बात हमने आपसे कर लिया। अब हम आपसे बात करते हैं कि वेरिएबल्स ऑफ द Measurement, मापन के चर कितने होते हैं। तो सतत और अ, ठीक है, सतत चर होते हैं और असतत चर होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस, दो प्रकार के होते हैं। इन पे बहुत ज्यादा आपको सोचना नहीं है। सतत चर का मतलब जो दशमलव में लिखे जा सकते हैं, 2.4, 2.3, 2.5, है ना। असतत चर का मतलब जो पूर्णांकों में लिखे जाते हैं, जैसे बच्चे कितने आए हैं, 2, 3, 4, 5, इस टाइप से, ठीक है। तो सतत और असतत चर भी आपने देख लिए। मापन के जो तत्व होते हैं, मतलब मापन करने के लिए कौन-कौन सी चीजें जरूरी होती हैं, उसकी बात हम आपसे करते हैं। मापन के लिए मापनकर्ता का होना बहुत जरूरी है, उसके लिए मापन के चर, मापन के चर मतलब जो तराजू वगैरह का प्रयोग करते हैं या स्केल का प्रयोग करते हैं या सेंटीमीटर का प्रयोग करते हैं, वो सारी चीजें मापक यंत्र में आती हैं। मापन के चर कहने का मतलब केजी में जो भी होता है, है ना, किलोग्राम, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, इस टाइप में, ठीक है, फिट में। तो ये तीन तत्व है हो गए किसके, मापन के तत्वों में तीन लोगों का नाम हमने आपसे लिया। अब मापन में जो त्रुटियाँ होती हैं वो मुख्यतः कितने प्रकार की होती हैं, तो वो दो तीन प्रकार की होती हैं। एक आकस्मिक त्रुटि होती है, एक व्यक्तिगत त्रुटि होती है, एक सार्वभौमिक। आकस्मिक का मतलब जैसे आप पेपर देने जा रहे हो और आपको अचानक आपका एक्सीडेंट हो जाए या आप बेहोश हो जाएँ, इस टाइप से, तो जो त्रुटि होती है ये आकस्मिक होती है। व्यक्तिगत का मतलब आपको लगाना ए पे टिक था लेकिन आपने बी पे टिक लगा दिया, ये व्यक्तिगत मानी जाएगी। सार्वभौमिक का मतलब जब क्वेश्चन ही गलत आ जाए तो सभी सभी बच्चों का प्रश्न गलत हो जाएगा, फिर सभी को बराबर अंक दिए जाएँगे, तो इसे हम सार्वभौमिक त्रुटि कहते हैं। मापन की विशेषताएँ क्या होती हैं, क्या-क्या होनी चाहिए, वैधता होनी चाहिए। जैसे हाई स्कूल की रिजल्ट आपने पाया होगा, मार्कशीट पाई होगी, तो उसकी वैधता है, वो हर जगह मान्य है। विश्वसनीयता होनी चाहिए, किसी अच्छे संस्थान से प्राप्त होना चाहिए। और अगर व्यवहारिक पक्ष में देखें तो अगर आप जिस दुकानदार के ऊपर ज़्यादा भरोसा करते होंगे उसके यहाँ ज़्यादा जाते होंगे आप चीज़ों को परचेज करने के लिए। और वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव। जैसे आपके CTET के पेपर जो आते हैं वो वस्तुनिष्ठ होते हैं, ऑब्जेक्टिव होते हैं, क्योंकि यहाँ अगर सही है तो एक नंबर मिलेगा, नहीं है तो वो नंबर कट जाएगा, आपका जीरो मिलेगा। लेकिन जो लिखित होता है उसमें दुर्व्यवहार किया जा सकता है, किसी को दो नंबर दिया जा सकता है, किसी को एक नंबर दिया जा सकता है, तो वस्तुनिष्ठता भी होनी चाहिए। मानकता होनी चाहिए, स्टैंडर्ड होना चाहिए, मतलब एक लिमिट होनी चाहिए। डेढ़ सौ जो प्रश्न पूछे जाते हैं, बच्चा कितना भी तेज हो लेकिन डेढ़ सौ के अंदर ही उसको मार्क्स मिलेंगे, 155 उसे नहीं दिए जा सकते। ठीक है, तो ये क्या हो गया, मानकता। व्यवहारिकता भी होनी चाहिए, सभी जगह सेट हो जाए। विभेदकता, और दो चीजों, दो लोगों के बीच अंतर भी स्पष्ट करने वाला मापन होना चाहिए। ऐसा ना हो कि दो वस्तुओं के बीच अंतर स्पष्ट ना कर पाए, अच्छा क्या है खराब क्या है, ये मापन के द्वारा ही किया जा सकता है, तो विभेदकता भी उसमें होनी चाहिए। ये मैंने आपको थोड़ा सा फास्ट पढ़ाया क्योंकि मैंने आपसे वादा किया है कि छोटी-छोटी क्लासेस में आपको सारी चीज़ें मुझे देना है, समझाना है, पढ़ाना है। तो आज की इस क्लास में हमने मापन की चर्चा की। इसके बाद हम आपसे बात करेंगे कि मूल्यांकन क्या होता है, मूल्यांकन के प्रकार कितने होते हैं। इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट की क्लासेस आपकी चलती रहेंगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.